हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप सभी लोग खुश होंगे, हेल्दी होंगे। तो फ्रेंड्स, ये है सुबह का टाइम और मैं यहाँ बैठकर पी रही हूँ चाय। और बेटा पढ़ रहा है, सुबह का अभी आठ बज रहा है और हस्बैंड चले गए हैं, उनको हमने लंच वगैरह बना के दे दिया है और हम दोनों अभी रह गए हैं। तो अभी मैं चाय पीऊँगी, उसके बाद इसके लिए ब्रेकफास्ट बनाऊँगी। तो अभी इसको कुछ खाना नहीं है, इसका खाने का कुछ मूड नहीं है, तो अभी ये पढ़ाई कर रहा है। तो आज सुबह में थोड़ा सा टाइम मिल गया तो मैं इसके साथ बैठी थी और कुछ पढ़ाई से रिलेटेड बातें भी हो रही थी हम हम दोनों की। तो बच्चों के साथ कभी-कभी बैठना होता है, उन्हें देखना भी होता है वो क्या कर रहे हैं, क्या पढ़ रहे हैं, क्या प्रोग्रेस है। बीच बीच में उन्हें देखना ज़रूरी होता है क्योंकि बच्चे तो बच्चे ही होते हैं, उनको गाइड करना हमारा काम है, हम पेरेंट्स का काम है, तो हमें उन्हें ज़रूर ध्यान देना चाहिए। तो उसका मूड नहीं है कुछ खाने का, तो उसको मैं फ्रूट्स एक सेब दे दूँगी काट कर और उसको बॉर्नविटा दे दूँगी एक कप, तो उसका ब्रेकफास्ट वही रहेगा। और मैं भी अपने लिए स्मूदी ही बनाऊँगी, मेरा भी खाने का मन नहीं है। तो अभी दूध हमने गर्म कर लिया था तो उसको मैं बॉर्नविटा दे दूँगी और एप्पल खा लेगा। उसके बाद हम इकट्ठे अब लंच बनाएंगे। तो अब उसके बाद मैं नहाने चली जाऊँगी, ये सब उसको देकर नहा कर आऊँगी तो फिर मैं लंच की तैयारी करूँगी। तो फ्रेंड्स, सुबह में बहुत सारा काम होता है और हमें उन सब कामों को निपटाना होता है। एक्स्ट्रा भी बहुत सारा काम होता है जो कि हम दिखाते नहीं हैं। तो देखिए उसका ब्रेकफास्ट तैयार हो गया, मैं उसको दे देती हूँ। और पहले मैं इसको ग्रेट करके जाऊँगी। ये है पपीता, तो पपीता आया हुआ था तो मैं इसे सोच रही थी कि आज कट करके इसका सब्जी बनाऊँ, तो अंदर से ये मुझे पका हुआ मिला, ज़्यादा नहीं पका हुआ है लेकिन फिर भी ये सब्जी के लायक नहीं है। तो मैंने सोचा कि इसका मैं हलवा बना देती हूँ। तो इसको मैं ग्रेट करके हलवा बनाऊँगी। तो अभी हमने इसको छील लिया था, धो लिया है और बीच से इसके सारे रेशे मैं निकाल दूँगी और इसको ग्रेट करके मैं रख दूँगी, फिर मैं जाऊँगी नहाने। तो इसका हलवा मीठा है थोड़ा सा, तो इसका हलवा बन जाएगा तो अच्छा लगेगा, नहीं तो ऐसे ही ख़राब हो जाएगा। तो उसी को मैं ग्रेट करके और फिर मैं जाऊंगी। तो फ्रेंड्स, आप लोगों को मेरी वीडियो कैसी लगती है प्लीज़ कमेंट करके बताया कीजिए और मुझे आप इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। तो इंस्टाग्राम की आईडी मैंने स्क्रीन पे दे दिया है, मेरे वीडियो के स्क्रीन पे शो करेगा, तो आप लोग वहां जाकर मुझे फॉलो कर सकते हैं। तो देखिए हमने ग्रेट कर लिया, अब मैं नहाने जा रही हूँ। तो फ्रेंड्स, मैं नहा कर आ गई हूँ, दोपहर का टाइम है और मैं अब जा रही हूँ बनाने लंच, क्योंकि हमने ब्रेकफास्ट बहुत हल्का किया था। मैं तो स्मूदी ले ली थी और बेटे ने भी सिर्फ एप्पल और बॉर्नविटा लिया था। तो अब मैं बना रही हूँ लंच। तो लंच में मैं बना रही हूँ पनीर। पनीर शाही पनीर बनाऊँगी तो थोड़ा डिफरेंट तरीके से बनाऊँगी। इसमें मैंने तेल में थोड़ा सा घी डाल दिया और प्याज को हमने पीस लिया था वो डाल दिया। और ये है सुहाना का पनीर।
शाही पनीर मसाला। ये बहुत ही टेस्टी लगता है और बनाना भी बहुत ही ईजी है। तो इस मसाले को हमने दूध में घोल लिया है, इसे दूध में ही घोल के डालना है। तो पहले मैं प्याज को अच्छे से भून के इसमें टमाटर भी पिसा हुआ मैं डाल दी और इसको भी अच्छे से भुनना है, टमाटर को अच्छे से पकाना है। तो देखिए अब तेल इससे रिलीज हो रहा है, यानी कि अब इसमें हम मसाला डाल सकते हैं। तो इस तरह से टमाटर को अच्छे से भूनना है, जब तक कि तेल सेपरेट ना होने लगे तब तक इसे भूनना है। तो देखिए तेल सेपरेट होने लगा है। तो अब मैं इसमें मैं जो मसाला तैयार करके रखी हूँ वो मैं इसमें डाल दूँगी। इसमें हमें कुछ भी नहीं डालना होता है, सारा मसाला इसी में है, बस हमें प्याज टमाटर ही डालना है, कुछ भी नमक वगैरह कुछ भी ऐड नहीं करना है। तो इसे भी, इस मसाले को भी हम दो से तीन मिनट भून लेंगे। तो देखिए मसाला भी भून चुका है, तेल सेपरेट होने लगा है और बहुत अच्छी खुशबू आती है। सुहाना का मसाला बहुत ही अच्छा होता है, तो बहुत ईजी वे में सभी जगह मिल जाता है। तो देखिए इसमें मैंने थोड़ा सा दूध डाल दिया क्योंकि इसकी ग्रेवी एकदम थिक रहेगी। तो और कटा हुआ पनीर भी हमने डाल दिया। बस इसे मिक्स करके हम दो से तीन मिनट पका लेंगे तो हमारी ये सब्ज़ी रेडी हो जाएगी। और मैं बस राइस बनाऊंगी और कुछ नहीं बनाना है, बस ये सब्ज़ी और राइस यही हम लेंगे। सैलड वगैरह कट करूँगी। तो देखिए सब्ज़ी भी हमारी बन के रेडी होगी। बस दो मिनट और इसे ढककर मैं पका लूँगी। तो सब्ज़ी देखिए मसाला से तेल वगैरह सेपरेट हो गया है, सब्ज़ी हमारी बन के तैयार है। बहुत ही अच्छी सब्ज़ी बनी है और इसे बनाना बहुत ही आसान होता है। इस तरह से हम बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स सब्ज़ी हमारी बन गई और सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनी है, बहुत अच्छी खुशबू भी आ रही है। और ये सुहाना का मसाला हर जगह करीब करीब मिलता है और बहुत मतलब इजी तरीके से बन जाता है, इसमें ज़्यादा मेहनत भी नहीं है इससे बनाना। तो हमारे पास पैकेट पड़ा हुआ था, मैंने सोचा कि चलो आज मैं बना देती हूँ, पनीर भी था तो मैंने बना दिया। तो चलिए सब्जी हमारी बन गई है, चलिए हम जाते हैं अब लंच करने और मिलते हैं लंच के बाद आप लोगों से। तो ब्लॉग से बने रहिएगा। तो ये है शाम का टाइम और हमने जो पपीता को ग्रेट करके रखा था मैं उसका अब हलवा बनाऊंगी। तो मैं दोपहर में नहीं बना पाई, मैंने सोचा कि शाम में ही बनाऊंगी। तो घी हमने डालकर गरम कर लिया, फिर पपीता ग्रेट किया हुआ डाल दिया। इसे हम अच्छे से भून लेंगे, चार से पाँच मिनट अच्छे से हम भूनेंगे इसे मीडियम फ्लेम पे। थोड़ा कच्चापन इसका दूर हो जाए तब तक हम भून लेंगे इसे, ढक ढक कर भी भून सकते हैं स्लो फ्लेम पे। तो देखिए भून भून गया था तो मैं इसमें चीनी डाल दी। चीनी अपने अकॉर्डिंग, वैसे पपीता मीठा ही होता है, ये थोड़ा सा पक गया था तो हल्का ही चीनी डालना है। अब इसमें मैं थोड़ा सा मैं डाल दूँगी हरी इलायची। तो देखिए ये हमारा हलवा भी बन के रेडी हो गया और बहुत ही टेस्टी लग रहा था। हमने टेस्ट किया था तो बहुत ही अच्छा लग रहा था, आप लोग ट्राई ज़रूर कीजिएगा। तो अब शाम का टाइम है और मैं बनाने जा रही हूँ आज एक स्पेशल हमारे तरफ़ का जो होता है रेसिपी वो मैं बना रही हूँ। तो आप लोग देखिए मैं क्या बना रही हूँ। तभी हमने आलू बॉयल करके होने के लिए रख दिया और अभी मैं बैगन को भी पका लूँगी इस तरह से गैस पे। तो बैगन को बीच से काट के हमने देख लिया, कीड़े वगैरह तो नहीं है, चेक कर लिया और इधर मैं टमाटर को भी आग पे ही भून लूँगी। तो इस तरह टमाटर भी हमने धो लिया है, धोकर हमने आग पर भून लिया। तो ये सभी साथ में एक साथ हो जाएँगे, आलू भी बॉयल हो जाएगा, बैगन भी पक गया देखिए, और टमाटर भी पक गया। तो इसको थोड़ा सा मैं ठंडा होने के लिए रख दूँगी। अब मैं चने का सत्तू तैयार करूँगी। ये सत्तू है चने का, भुना हुआ चने का है ये। तो इसमें मैं डालूँगी कुछ कटे हुए प्याज, इस तरह से बारीक चॉप किया हुआ, और डाल दूँगी हरी मिर्च, कटा हुआ लहसुन भी हमने डाल दिया है इसमें बारीक, और इसमें ग्रेट किया हुआ हमने अदरक भी डाल दिया, और इसमें धनिया पत्ती खूब सारा डाल दिया फ्रेश, और कलौंजी और अजवाइन और आधा नींबू का रस, नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग ये सब डालकर, और फिर इसमें हम डालेंगे तेल। तो सरसों का तेल यहाँ यूज करना है, इसी तेल में ये बनता है। और हमने कुछ आम के अचार के मसाले भी ले लिए, इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। और इनको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो हाँ, मैं बनाने जा रही हूँ सत्तू के लिट्टी, सत्तू भरा हुआ लिट्टी और चोखा। तो हमारे यहाँ आज के दिन बनता है, आज है तो किस लिए बनता है, क्यों बनता है, अगर आप लोग जानना चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट करके आप पूछिएगा, मैं बताऊंगी कि क्यों बनता है। तो मैं आप लोगों को बताऊंगी कि आज के दिन हमारे यहाँ सभी लोग बनाते हैं, जितने भी लोग हैं हमारे आसपास के शहर के भी लोग हैं वो भी बनाते हैं, जो इस टाउन के हैं वो भी बनाते हैं, सभी लोग बनाते हैं। और इसमें देखिए आलू बैंगन टमाटर का हम, हम को हमने मसल लिया था और इसमें हमने तेल डाल दिया, नमक डाल दिया और प्याज, हरी मिर्च, धनिया पत्ती ये सब डाल के हम इसे भी मिक्स कर लेंगे। तो हमारा एक अच्छा सा चोखा भी बन के तैयार हो, जिसे लोग भरता भी बोलते हैं। तो देखिए चोखा हमारा बन गया। अब मैं आटा गूंद लूँगी। तो इस तरह से बहुत ही टेस्टी लगता है चोखा बना हुआ। और देखिए हमने आटा गूंद लिया, तो आटा को हमने रोटी से थोड़ा सा हार्ड गूंद लिया है, थोड़ा टाइट है, उसको वैसा ही रखना है, रोटी जैसा ज़्यादा इसे सॉफ्ट नहीं गूंदना है, थोड़ा हार्ड रहेगा तभी हमारी लिट्टी अच्छी बनेगी। तो वैसे तो लोग अंगीठी पे बनाते हैं, लेकिन मैं तो मैं इसमें बनाऊंगी, तंदूर में बनाऊंगी, क्योंकि उसे उपला वगैरह मिलना थोड़ा मुश्किल है। तो देखिए इस तरह से मैं लिट्टी को सारे लिट्टी को फिल कर लूँगी, सब में सत्तू भर लूँगी। और देखिए हमारा ये लिट्टी तैयार हो गया। तो चलिए मैं बनाती हूँ। तो देखिए मैं इस गैस पे तंदूर को नहीं रखूँगी, क्योंकि मैं इस पे बनाऊँगी, क्योंकि एक बार मैंने बनाया था तो ये पूरा इस ग्लास हमारे चूल्हे का टूट गया था। ये मेरा नेक्स्ट दूसरा चूल्हा है, एक चूल्हा इसी के चलते इसी को मैं लिट्टी ही बना रही तो अचानक से आवाज़ हुई और वो हमारा गैस का पूरा जो शीशा होता है, ऊपर से ग्लास होता है गैस के ऊपर का, वो पूरा का पूरा अचानक से जैसे लगा कि कुछ ऊपर से टूट कर गिरा, जैसे कोई टाइल्स वगैरह टूट गई, इस तरह से आवाज़ हुआ था। तब से मैं नहीं बनाती थी, छोटे वाले गैस में मैं बनाऊंगी, क्योंकि लिट्टी ही बना रही थी जब वो कि ग्लास से टूटा था चूल्हे का, तो इसलिए मैं उस चूल्हे पे नहीं बनाती हूँ। तो इस पर मैं बनाती हूँ, नहीं तो मैं अपे मेकर में बना लेती हूँ। लेकिन इसको मैं गैस पे अब नहीं, इस तंदूर को मैं गैस पे नहीं रखती हूँ, क्योंकि जिस दिन मेरा चूल्हा ख़राब हुआ था मुझे उस दिन बहुत ही अफसोस हो रहा था कि मैं क्यों इस पर बैठाई, मुझे पता ही नहीं था, क्योंकि मैं कई बार बना चुकी थी और धीरे धीरे वो होता है, अचानक से नहीं होता। पता चला जब हम लोगों ने पूछा तो पता चला कि अचानक से नहीं होता है, धीरे धीरे होता है। और तब से मैं बनाना, जब नेक्स्ट चूल्हा ली, दूसरा वाला मैं चूल्हा खरीदी, तब से मैं एक बार भी उस पर नहीं रखती हूँ, मैं इसी पे बनाती हूँ। नहीं तो उस पर बनाना होता है तो मैं अप्पे मेकर में बना लेती हूँ। तो देखिए इस तरह से मीडियम फ्लेम पे मैंने तंदूर को गर्म करके लिट्टियों को डाल दिया था और अलट पलट के इसे हमें सेक लेना है। फ्लेम को बिल्कुल स्लो टू मीडियम रखना है, नहीं तो जल जाएगा लिट्टी और अंदर से कच्चा रह जाएगा। तो देखिए हमने अलट पलट के अच्छे से सेक लिया और ये लिट्टी बहुत अच्छा था, गरम गरम लगता है तो लगता नहीं है कि अंगीठी पे हमने नहीं बनाया है। तो इसको अब देखिए हो गया। अगर लिट्टी क्रैक हो गया तो समझिए कि लिट्टी हमारा पक गया अंदर से। तो ये सारा का सारा क्रैक हो गया है और हार्ड भी हो गया है। तो लिट्टी पक चुका है, हमने गैस को ऑफ कर दिया है। तो देखिए बहुत बढ़िया ही हमारा लिट्टी बन के तैयार हुआ है। देखिए क्रैक हो गया है तो यानी कि ये पक गया है। अब मैं सब में घी लगा दूँगी। तो मैं ऐसे बर्तन में रख के गरम गरम पे ऊपर से घी डाल देती हूँ और इसे अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। ये अच्छे से लग जाता है, इक्वली सब पे स्प्रेड हो जाता है ये। तो इस तरह से हमारा लिट्टी भी तैयार हो गया और बहुत अच्छा लगता है इस तरह से लिट्टी तैयार करके खाने में। तला हुआ बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है, तला हुआ से ये लिट्टी बहुत ही अच्छा लगता है। तो देखिए हमने घी ले लिया, चोखा और मूली, अचार, ये सब आप चाहे तो चटनी वगैरह भी ले सकते हैं। तो देखिए लिट्टी हमारा बन के रेडी हो गया। तो अब हम लोग करेंगे डिनर। और कैसा लग रहा है ज़रूर ट्राई करिएगा और पसंद आए तो लाइक भी कीजिएगा।
फ्रेंड्स, ये था मेरा लिट्टी चोखा का रेसिपी, आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा। जो जानते हैं लोग उसे एंजॉय करेंगे और जो नहीं जानते उसे वो लोग ट्राई करेंगे, ठीक है। तो फ्रेंड्स, हमारे आज के दिन आसपास सभी लोग आज के दिन लिट्टी चोखा बनाते हैं और क्यों बनाते हैं सभी लोग जानते हैं। अगर आप लोग नहीं जानते तो प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा, मैं बताऊंगी कि आज के दिन क्यों बनता है। तो चलिए मैं ब्लॉग को यहीं पे एंड करती हूँ। इसे लाइक से सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और सपोर्ट कीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you and bye bye, good night.